इस फोन में आपको 2000 mAh की बैटरी मिलती है जो इस फोन को पूरा दिन चलाने के लिए बहु काफी है 4G यूज़ करेंगा अब इस पर तो बैटरी साला लगेगी इसलिए थोड़ी से बड़ी बैटरी दे गई है dual sim phone है एक 4G sim लगा सकते हैं एक कोई और network की कोई भी sim लगा सकते हैं तो CDMA phone यह नहीं है तो काफी सब लोग जो यह सोच रहे थे कि यह phone जोगा CDMA phone होगा कोई और sim इसमें नहीं पड़ेगी तो ऐसा नहीं है dual sim phone है आप कोई और sim भी यूज़ कर सकते हैं इसमें कि अच्छाइद राइट साइट से ओन होता होगा कि नहीं कि राइट से भी ओन नहीं हो पारा कि मेरे खेल से लेफ्ट से ही होगा लेफ्ट पर ट्राइब करते हैं तो यह phone जो ऑन हो गया आप देख सकते हैं जियो डिजिटल लाइफ तो जियो डिजिटल लाइफ इस लाइफ फीचर फोन इस फोन में आपको वीडियो कॉलिंग का option जो है नहीं दिया गया है front camera नहीं है इसमें सिर्फ back camera है काई operating system जो है life ने इसमें डाला है life का अपना operating system है चेंजिस की गई है कुछ इसमें तो नॉर्मल पहले वाला उतातर वैसा नहीं है तो देख सकते हैं फोर्जी फोन जो है इसमें काम कर रहा है फोर्जी से ममाला चल रहा है फोर्जी नेटर गोल्टे भी आएगा इस पर इस फोन में कुछ special features नहीं है नॉर्मल जो पुराना फोन होता है वैसे ही features है इसमें मैन्यों खोल के देखते हैं मैन्यों में क्या क्या है तो वह नॉर्मल डाइलर है messenger है video है songs है emailing भी है इस फोन में है तो सबसे में चीज़ों चेक करनी है क्या है इसमें hotspot है तो देख लेते हैं इसमें hotspot है या नहीं है settings में जाकर देखते हैं तो जी जी बिल्कुल बिल्कुल wifi option तो आरा bluetooth है वाइफाइब से आप इस फोन को connect कर सकते हैं Bluetooth से connect कर सकते हैं अब hotspot ढोनना है बिल्कुल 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 येस मिल क्या hotspot internet is sharing जो है यह hotspot है तो बिल्कुल इस phone में hotspot है तो ये phone useful है आप सबके लिए तो इसे खरी सकते हैं 21 जुलाई को ये market में available हो जाएगा तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और इस वीडियो को